बिग बॉस घर में नॉमिनेशन्स हुए हैं चलिए बता देते हैं आपको किसने किसको नॉमिनेट किया है अलाकि बड़ा ही शॉकिंग नॉमिनेशन अविनास ने किया है जो कि शॉकिंग तो नहीं मैं ये कहूंगी एक्सपेक्टेड ही था कि अविनाश ने पहले ही अपने पत्ते खोल दिये थे और बोल दिया था कि भीया इस गुरुप का तो अंत मैं ही करूंगा क्योंकि इस गुरुप को बनाया भी मैंने ही है मेरी वज़े से ये गुरुप बना था तो अब मेरी वज़े से ये गुरुप टूटेगा और जब आ गोगों की भी नज़रों में बुरा हो जाएगा और वो बुरा दिखेगा भी भले हो गेम खेल रहा है लेकिन हर बार उसको डिखोट करने की कोसिस कि जाएगी कि भाइब आप एसे गेम खेल रहे हो आप सोच कि साजी से कर रहे हो तो यह तो ठोड़ा सा उमीध नहीं की जा सक इसकी चलिए बता देते हैं आपको कि किसने किसको नॉमिनेट किया है अविनाश ने अविनाश ने नॉमिनेट किया है विवियन को और करन को जिया दो लोगों को उसने नॉमिनेट किया है और दोनों का ही रीजन उसने ये बताया है कि जो करन अरजुन और मम्मी चल रहा है य कि यह क्या रीजन होता है अभिनाश, एटलेस्ट विवियन को नॉमिनेट करने का, क्योंकि विवियन तो आपके साथ बहुत स्ट्रॉंगली खड़ा है, वो तब भी खड़ाता है, जब आप जेल में थे, आपके साथ कोई नहीं था, वो बनता तब आपके साथ खड़ा था, लेकिन आज आप उसके वो जिस तरीके से, अपने गेम प्लान की वज़े से, या जो भी कारण है, उसकी वैसे जो धोखा दे रहे हो, आप बहुत गलत जा भी रहे हो अभिनाश, करन की बात करें तो करन ने नॉमिनेट किया है सारा को और बगगा को, करन ने क्यो सारा और ब बगगा को भी नॉमिनेट करना जरूरी है, क्योंकि ये लोग निकलेंगे, कैसे अगर ये नॉमिनेट ही नहीं होंगे तो, वीविन आते हैं, वो चाहत को नॉमिनेट करते हैं, और डिगविजा को नॉमिनेट करते हैं, जो कि बड़ा ओव्योस सा है, चाहत से दिगविजा की बिल्कुल नहीं बनती है चाहत से विविन की बिल्कुल नहीं बनती है और डिगविजय से भी डेवन से ही प्रॉब्लम तो रही है और डिगविजय ने भी विविन को ही नॉमिनेट किया है शिलपा शिरोटकर आती है वो बगगा को नॉमिनेट करती है और इडन को नॉमिन चाहत आती है वो ईशा और विवन को नॉमिनेट करते हैं जो कि मुझे काफी अच्छा लगता है कि टार्गेट अपना चुन के रखो भई चाहत और ईशा और विवन को नॉमिनेट करते हैं यामिनी जो है वो इडन और बगगा को नॉमिनेट करते हैं बगगा करन और शिल्प अब वेसी बाद है, कल कस्यस के साथ जो हुआ वो हम समने देखा, चाहत ने भी कस्यस का नाम लिया, चाहत किधर है कुछ पता ही नहीं चल रहा है अजकल, शुतिका ने नौमिनेट किया यामिनी और इडन को, और इडन ने नौमिनेट किया करन एंड डिगविजय को, अब ऐस नौमिनेट हुई है, कौन होगा बाहर, अब आप बताइए, बगगा बाहर होंगे, या फिर इडन बाहर होंगी, या चाहत बाहर होंगी, क्योंकि इनी तीनों में से कोई बाहर हो सकता है, वैसे चाहत तो नहीं होगी, चाहत के अभी बहुत सारे चीजें हैं घर के अंदर क यह सही है गलत आप अपनी राय जरूर दिखें कॉमेंट में